तो आज की वीडियो एक ऐसी लड़की के ऊपर है जो कि पैसों के लालच में किसी भी हद तक जा सकती है। तो दोस्तों हम लोग देखने वाले हैं कि वो लड़की अपने स्टेप डैड के साथ मिलकर आगे इस फिल्म में क्या क्या भसड़ मचाती है। तो दोस्तों बने रहना एंड तक। हाँ, चैनल को SUBSCRIBE कर लेना, अपने चैनल तक SUBSCRIBE नहीं किया हो तो, और वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग क्रिस नाम के एक बहुत ही रिच आदमी को देखते हैं जो कि अपनी वाइफ जिसका नाम जेमी होता है, और यहाँ पर क्रिस जेमी से कह रहा होता है कि तुमने अभी तक हमारे डिवोर्स पेपर्स पे साइन क्यों नहीं करे। तो दोस्तों इन लोगों की यहीं पर ऐसे ही कैजुअल बात होती रहती है। अब हमें दोस्तों यहाँ पर पता पड़ता है कि इन दोनों के जो आपस के जो रिलेशंस थे वो कुछ ठीक नहीं थे। ये लोग डाइवोर्स चाहते थे एक दूसरे से और जेमी चाहते थे कि उसकी जो बेटी है वो उसी के साथ ही रहे। अब हम लोग देखते हैं कि क्रिस लेट नाइट एक ग्रोसरी शॉप में यहाँ पर शॉपिंग करने के लिए आया होता है और वहाँ पर उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम स्काई होता है। अब ये लोग दोस्तों वहाँ पर कैजुअल सी बातें कर रहे होते हैं और आपस में ऐसी बातें कर रहे होते हैं कि हाल चाल एक दूसरे का पूछ रहे होते हैं। तभी यहाँ पर इन दोनों के यहाँ पे इंट्रोडक्शन भी होता है। अब हम लोग देखते हैं कि जो स्काई है वो बाहर की तरफ जाती है, उसने ओला की कैब बुक करी हुई थी अपने लिए, पर वो कैब वहाँ पर नहीं आ पाती है। तो क्रिस उससे कहता है कि क्या मैं तुम्हें ड्रॉप कर सकता हूँ? तो यहाँ पर तब तो वो लड़की मना कर देती है, पर बाद में जब उसकी कैब नहीं आती है तो क्रिस ही उसे छोड़ने जाता है। अब यहाँ पर वो लड़की अपने रूम के बाहर आ जाती है और उसे बताती है कि मेरे साथ मेरी एक फ्रेंड भी रहती है, पर मेरी उससे लड़ाई हो गई थी तो मैं अब अंदर नहीं जाना चाहता। अब यहाँ पर हम लोग स्काई को देखते हैं जो कि बाहर तो आ जाती है पर वो अपने घर की तरफ नहीं जा रही थी, और यहाँ पर क्रिस भी बाहर ही खड़ा हुआ था। तो क्रिस उससे फिर से पूछता है कि क्या तुम मेरे घर पर चलोगी हैंग आउट के लिए? तो वो उसे हाँ कर देती है, उसके साथ चली जाती है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर स्काई क्रिस के घर में आती है और हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो स्काई है वो क्रिस के घर से बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस होती है, और क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अमीर होता है तो स्काई क्रिस से पूछता है कि तुम इतने अमीर कैसे हो? तो क्रिस उसे बताता है कि मैंने कुछ ऐप्स डेवलप करे थे जो कि मैंने गूगल को बेच दिए हैं और उन्हीं की तरफ से मुझे इतना सारा पैसा मिला था कि अब मुझे काम करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कि क्रिस यहाँ पर स्काई से पूछता है कि तुम क्या करते हो? तो स्काई उसे बताती है कि पहले मैं एक एक्ट्रेस थी और एक मॉडल थी, पर मुझे वहाँ पर एक रिपीटेड जॉब नहीं मिल रही थी, तो अब मैं एक होटल में वेटर्स का काम करती हूँ। वो यहाँ पर उसे एक होटल का नाम भी बताती है जिसमें वो काम करती है। अब दोस्तों यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा लेट नाइट हो जाती है और यहाँ पर क्रिस का भी मूड बनने लगा था, और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि क्रिस और स्काई इन दोनों के बीच में गपागप हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर स्काई अपनी एक फ्रेंड से यानी कि जो उसकी रूममेट थी उसके पास आती है, और उसका हम देखते हैं कि उसकी जो रूममेट थी वो उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो रही थी और उसे कह रही थी कि तुम रात भर कहाँ हो। तो स्काई दोस्तों उसे बिना कुछ जवाब दिए सो जाती है। अब हम लोग क्रिस को देखते हैं जहाँ पर उसे ये रियलाइज़ होता है कि स्काई उसे रात में अकेला छोड़ के ऐसे कैसे चली गई, तो वो स्काई के रेस्टोरेंट में आता है जहाँ पर वो काम करती थी। अब यहाँ पर दोस्तों जो क्रिस है वो स्काई से मिलता है और ये लोग बाहर जाते हैं हैंग आउट करने के लिए। तभी दोस्तों हम लोग देखते हैं कि इनके बाहर यानी कि इनके रेस्टोरेंट के बाहर एक, एक गुंडा आ जाता है जो कि इन लोगों को मारने की कोशिश कर रहा था, और यहाँ पर वो उनसे लुटेरे बनने की कोशिश कर रहा था, इनसे लूट मचाने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पर हम लोग स्काई को देखते हैं जो कि उसके ऊपर अपने बियर की बोतल फेंक कर मारती है, पर वो जो गुंडा होता है वो उस बोतल से बच जाता है और यहाँ पर वो क्रिस का पैर तोड़ देता है। अब अगले दिन दोस्तों हम लोग देखते हैं कि क्रिस को जो स्काई है वो उसके रूम में लेकर आती है और वो उसे बताती है कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ और मैं अब तुम्हारा ख्याल रखना चाहती हूँ। तो यहाँ पर क्रिस भी उसे कह देता है कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों स्काई क्रिस से कहती है कि मैं तुम्हारा बिल्कुल नर्स की तरह ख्याल रखना चाहती हूँ। अब अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जो स्काई है वो अपनी फ्रेंड के पास उसके रूम में जाती है अपना सामान लेने के लिए और यहाँ पर दोस्तों हमें पता पड़ता है कि ये दोनों लेस्बियंस हैं और इन दोनों के बीच में एक रिलेशन चल रहा है। यहाँ पर हम लोग देखते हैं अब इन दोनों के बीच में किस होती है और ये दोनों आपस में गपागप करते हैं। अब हमें अगला सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जो स्काई है वो क्रिस के पास आती है और वो उसके साथ भी गपागप करती है, क्योंकि वो भी उसे बहुत प्यार करने लगी थी और क्रिस भी उसे बहुत प्यार करने लगा था। अगले सीन में दोस्तों हम लोग लैंडलॉर्ड को देखते हैं जो कि स्काई और उसके फ्रेंड का लैंडलॉर्ड था। वो उनके रूम में आता है और वो देखता है कि यहाँ पर जो स्काई की रूममेट थी उसकी लाश वहाँ पर पड़ी हुई है, तो वहाँ पर वो फटाफट पुलिस को कॉल कर देता है। अब अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जो स्काई है वो क्रिस का फ़ोन अनलॉक कर देती है और यहाँ पर अगला सीन हमें फिर से चेंज हुए दिखता है जहाँ पर पुलिस आ चुकी थी लैंडलॉर्ड के पास और वहाँ पर इंक्वायरी कर रही थी स्काई की फ्रेंड की। अब दोस्तों इसके बाद अगले सीन में हम लोग देखते हैं क्रिस को जो कि अपनी वाइफ से बातें कर रहा था जो कि उसकी एक्स वाइफ थी। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि क्रिस का दिमाग कुछ ठीक नहीं था, तो उसकी वाइफ उससे हालचाल पूछती है तो वो कहता है कि मैं सिर्फ तुम दोनों से मिलना चाहता हूँ, यानी कि तुमसे और अपनी बेटी से। तो यहाँ पर क्रिस की वाइफ कहती है कि क्या मैं अगले फ्राइडे तुमसे मिलने आ सकती हूँ, अगर तुम्हारा दिमाग सही नहीं है तो। तो क्रिस उससे कहता है कि तुम आ सकती हो। अब दोस्तों हम देखते हैं कि क्रिस अगली सुबह उठता है और हम देखते हैं उसको अपना फ़ोन नहीं मिल रहा था। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर देखते हैं कि क्रिस को पता पड़ता है कि उसकी जो फ्रेंड है यानी कि स्काई, उसकी रूममेट जो है उसका मर्डर हो चुका है। क्रिस यहाँ पर किचन में स्काई को देखता है जो कि चिकन नगेट्स खा रही थी। यहाँ पर क्रिस स्काई से कहता है कि मेरा फ़ोन कहाँ है, तो स्काई उससे कहती है कि पहले मैं अपना खाना फिनिश कर लूँ फिर तुम्हें तुम्हारा फ़ोन ढूंढ कर देती हूँ। स्काई की इन बातों को सुनने के बाद क्रिस उससे कहता है कि मुझे पता पड़ा है कि तुम्हारी फ्रेंड का मर्डर हो गया है। तो स्काई क्रिस से कहती है कि मैंने ही उसका मर्डर करा है और ये सब मैंने तुमसे प्यार करने के लिए नहीं करा, मैं मैं बहुत सालों से तुम्हारे ऊपर नजर रख रही थी और मैं चाहती थी कि तुम मुझसे प्यार करो। स्काई की इस बात को सुनकर दोस्तों जो क्रिस था वो बहुत ज्यादा नाराज हो जाता है और स्काई को अपने घर से निकालने के लिए कहता है। पर हम यहाँ पर देखते हैं कि स्काई के पास क्रिस का फोन था जिससे कि उसके रूम के सारे डोर्स को बंद कर देती है और क्रिस को अंदर बंद कर देती है। अब हम लोग देखते हैं कि जो यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड है वो क्रिस के यानी कि स्काई के कमरे में आता है और यहाँ पर वो स्काई के टेलीस्कोप से देखता है और वहाँ पर आसपास देखता है जहाँ पर उसे पड़ोस में ही एक लड़की न्यूड होकर योगा करती हुई दिखती है और वो उसे देखकर हिलाने लगता है। अब अगले सीन में हम लोग स्काई और क्रिस को देखते हैं। यहाँ पर जो स्काई थी वो क्रिस पर भारी पड़ चुकी थी क्योंकि क्रिस का जो एक पैर था वो टूटा पड़ा था। यहाँ पर स्काई जो होती है वो क्रिस को नीचे गिरा देती है और उसे इंटरोगेट करने लगती है कि मैं तुम्हें उससे कोई प्यार व्यार नहीं करती, मैं सिर्फ तुम्हारी प्रॉपर्टी के पीछे थी। अब यहाँ पर जो स्काई होती है वो क्रिस से कहती है मुझे जल्दी से अब अपने बैंक का अकाउंट नंबर बताओ, कि क्रिस उससे मना कर देता है। दोस्तों अब सीन चेंज होता है और हम लोग लैंडलॉर्ड को देखते हैं जो कि स्काई के टेलीस्कोप से ही उसको और क्रिस के रूम में देख लेता है। अब हम लोग देखते हैं कि जो स्काई है वो किसी तरह से क्रिस से अकाउंट नंबर पता कर लेती है, उसे बुरी तरह से इंटरोगेट करके उसकी अकाउंट की सारी डिटेल्स अपने अकाउंट में डाल लेती है एक फेक कंपनी के नाम से। अब हम लोग दोस्तों देखते हैं कि जो स्काई है वो क्रिस को मारना चाहती थी पर वो उसे इतनी भी आसान मौत नहीं देना चाहती थी।
हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि इन दोनों के बीच में हाथापाई होती है और स्काई का हाथ एक चक्कू लगता है जिससे कि वो क्रिस के ऊपर हमला कर देती है। यहाँ पर स्काई क्रिस को उसको और उसकी वाइफ की फोटोज दिखाती है, जिससे कि वो चाहती थी कि अब मैं उन्हें भी मारना चाहती हूँ। अगले सीन में दोस्तों हमें ये पता चलता है कि जो हमने किलर देखा था पहले सीन में, वो यहाँ पर स्काई का ही दोस्त है, यानी कि जिसने क्रिस के पैर पर मारा था वो स्काई का ही दोस्त है। अब हम लोग देखते हैं कि जो लैंडलॉर्ड है वो किसी तरह से क्रिस के घर पर पहुँचता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो वहाँ पर लॉक लगा हुआ था, तो वो कांच से गेट को तोड़ता है तो एक अलर्ट यहाँ पर स्काई के पास पहुँच जाता है। अब यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड था वो तो क्रिस के घर में घुस चुका था। अब क्रिस उससे कहता है कि मेरी मदद करो, तो लैंडलॉर्ड नहीं मानता। तो क्रिस उससे कहता है कि जितने पैसे तुम्हें चाहिए मैं तुम्हें दूंगा। तो यहाँ पर लैंडलॉर्ड कहता है कि मुझे पैसे तो ऐसे नहीं चाहिए, मुझे बहुत सारे पैसे चाहिए। तो यहाँ पर लैंडलॉर्ड की नज़र एक पेंटिंग की तरफ जाती है। वो क्रिस से कहता है कि ये पेंटिंग कितने की है, तो क्रिस उसे बताता है कि ये पेंटिंग चौदह लाख की है, यानी कि यहाँ पर वो one point four million dollars की है। यहाँ पर दोस्तों जो लैंडलॉर्ड होता है उसकी नीयत बिगड़ जाती है और वो क्रिस को खोल देता है। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड है उसको यहाँ पर स्काई के आने की खबर मिल जाती है, पर वो निकल नहीं पाता क्योंकि स्काई के पास सारे डोर्स का लॉक था। दोस्तों हम यहाँ पर देखते हैं कि जो लैंडलॉर्ड है वो किसी तरह से पेंटिंग को लेकर भाग रहा होता है, पर यहाँ पर उसके भागने का कोई चांस नहीं था क्योंकि सारे जो लॉक थे वो यहाँ पर स्काई के पास से उसके पास कैमरा था। अब वो एक तलवार से लैंडलॉर्ड को तो मार ही देती है, पर मौका देखकर जो क्रिस होता है वो वहाँ से निकल जाता है, पर वो रिपट जाता है अपनी बाइक से और एक रोड पर आकर गिरता है जहाँ पर उसे एक आदमी मिलता है जो कि उसकी हेल्प करता है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं वो क्रिस उस आदमी से कहता है कि मुझे कॉल पुलिस पे कॉल करनी है, तो वो आदमी पुलिस पे कॉल मिलाकर क्रिस को देता है। पर क्रिस जब बात करता है तो वो कॉल पर और कोई नहीं, वहाँ पर स्काई थी। और हमें यहाँ पर पता पड़ता है कि वो जो आदमी था वो स्काई का स्टेप डैड था और जो स्काई थी वो उस आदमी की स्टेप डॉटर थी। अब यहाँ पर हमें धीरे धीरे समझ में आने लगा था क्योंकि ये जो सारी चीज़ें हो रही थी, जो भी ये कोइंसिडेंस हो रहे थे, ये सब क्रिस के ऊपर ही क्यों हो रहे थे, क्योंकि क्रिस के पास बहुत सारा पैसा था और स्काई उन पैसों को पाना चाहती थी। अब हम लोग देखते हैं कि जो स्काई है वो क्रिस के पास आती है और उसे फिर से इंटरोगेट करने लगती है। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि जो स्काई है वो क्रिस के पास आती है और उससे कहती है कि मुझे पता पड़ा है कि तुम्हारे बैंक में चौदह मिलियन बॉन्ड है, क्योंकि तुमने तो मुझे बताया नहीं, पर मैंने किसी तरह से ये सभी जानकारी निकाली और मैं चाहती हूँ कि मुझे तुम्हारा अंगूठा चाहिए, यानी कि तुम्हारा फिंगरप्रिंट चाहिए, ताकि मैं उन बॉन्ड को अपने बैंक अकाउंट में डाल सकूँ। यहाँ पर जो दोस्तों क्रिस होता है वो इन सब चीज़ों से साफ इनकार कर देता है, पर जो यहाँ पर उसका स्टेप डैड होता है स्काई का, वो क्रिस की उंगली काट कर अपने साथ ले जाता है उसे अपने अंगूठे से अटैच करके। अब हम लोग देखते हैं कि फ्राइडे आता है और क्रिस की जो एक्स वाइफ थी वो उसके पास आती है उससे मिलने के लिए, पर तभी दोस्तों हम लोग देखते हैं कि जो स्काई होती है वो यहाँ पर उसके बच्चे को भी पकड़ लेती है और यहाँ पर वो उसके बच्चे को, यानी कि क्रिस के बच्चे को और उसकी वाइफ को, यानी कि एक्स वाइफ को उसके पास ही एक लॉकर रूम में डाल देती है। दोस्तों अब यहाँ से सीन चेंज होता है और हम लोग स्काई को और उसके स्टेप डैड को देखते हैं जो कि बैंक की तरफ जा रहे थे। अब ये लोग यहाँ पे क्रिस के जो बॉन्ड्स थे बैंक में उन्हें निकालने जाते हैं और उन्हें यहाँ पर पता पड़ता है कि जो वो बॉन्ड है वो सब क्रिस की वाइफ के नाम हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर कोर्ट ने एक पिटीशन फाइल करी थी कि अगर स्काई अपने बच्चे की यहाँ पर कस्टडी उसकी वाइफ को यानी कि एक्स वाइफ को नहीं देता है तो वो सारे बॉन्ड क्रिस की एक्स वाइफ के नाम हो जाएंगे।
जैसे ये बात स्काई को पता पड़ती है वो वापस घर पहुंचती है और घर पहुंचते उन्हें पता पड़ता है कि जो क्रिस की बेटी है वो यहाँ पर उस रूम से बाहर निकल चुकी है किसी गुप्त रास्ते से। अब हम लोग देखते हैं वो लोग घर के अंदर जाते हैं जहाँ पर जो क्रिस था वो बाहर निकल चुका था और इन दोनों के बीच में बहुत बुरी तरह से लड़ाई होती है। पर यहाँ पर जो स्टेप डैड था स्काई का वो यहाँ पर क्रिस पर भारी पड़ जाता है और वो यहाँ पर जो स्काई होती है वो यहाँ पर अपने स्टेप डैड पर ही गन फायर कर देती है क्योंकि वो उसे बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रहा था। अब यहाँ पर दोस्तों क्रिस होता है वो स्काई के ऊपर भी हमला कर देता है कुल्हाड़ी से, पर जो स्काई थी वो भी किसी तरह से इस हमले से बच जाती है। पर अब यहाँ पर एक अच्छा काम हो चुका था कि क्रिस को उसका फ़ोन वापस मिल चुका था और अपने फ़ोन से वो घर की सारी लाइट बंद कर चुका है। अब उसे कोई भी नहीं देख सकता था, बल्कि वो सब लोगों को देख सकता था। अब यहाँ पर क्रिस मौका देखते ही स्काई के ऊपर कुल्हाड़ी से हमला कर देता है, पर स्काई फिर से बच जाती है और वो उल्टा हमला कर देती है क्रिस के ऊपर। अब यहाँ पर जो क्रिस था उसकी एक्स वाइफ आती है उसे बचाने के लिए, पर वो भी बेचारी क्या कर सकती थी, स्काई उसके ऊपर भी हमला कर देती है। अब यहाँ पर क्रिस और उसकी वाइफ तो घायल पड़े थे, पर पीछे से उसकी वाइफ स्काई के ऊपर गन से हमला कर देती है जिससे कि वो मर जाती है। और दोस्तों मूवी यहीं पर खत्म होती है। मूवी में एंड तक बने रहने के लिए धन्यवाद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।